नमस्कार आप सब में से कितने हैं जो सोतंतरता सेनानी दलित महवीर बहदुर उद्या चमार का नाम सुना हैं। आप में से कितने हैं जो माता दिन बालमिकी को जानते हैं। जनाब उदिया चमार और माता दिन बालमी की जैसे सोतंतर तास सेनानी, सोतंतर बीर, दलित महावेर इतिहास के पन्नों के मुखे प्रिष्ट से हासिय पे क्यों चले गए तो कि हिंदू बिरोधी इतिहासकार वामपंती इतिहासकारों ने उन्हें हासिय पे उसी समयला दिया हमारी कोशिश है कि हम अपने मूल इतिहास को ले करके सब के सामने आएं और आपसे आगरह है कि इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेर कीजिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हम पहुंचें अपने विरों के साथ, अपने मूल इतिहास के साथ, उदिया चमार एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, जो अठार सु संतावन में जब कहते हैं कि वो स्वतंत्रता संग्राम की पहले लडाई थी, उसके प्रेय रख रहे हैं, वो, कौन नहीं जानता कि तिलका माजी जैसे स्वतंत्रता सेनानी हुए हैं हमारे पास, उन्होंने जो अंग्रेजों के ब्रिद लडाई लडाई जो आग लगाई, वो ही ठरी नहीं, आगे बढ़ी, नाहर खां एक नवाब थे, जो अंग्रेजों के बहुत ही बिरोद में थे, और अंग्रेजों सुनकी लडाई बहुत ही जबरदस चलती रहती थी, नाहर खां के बेटों के साथ एक सूरबीर था जो अंग्रेजों के बिर्द लरता था उसका नाम था उदया चमार तन 1804 से 1807 के बीच उदया चमार ने नाहर खां के साथ अंग्रेजों के दाथ खटे कर दिये थे उनको चने चबा दिये थे उद्या चमार में ये खासियत थे ही लोग कहते थे आज भी कहते हैं उनके बारे में जो गीत गाय जाते हैं उसमें ये है कि उद्या चमार कब प्रगट हो जाते थे अंग्रेजूं का खात्मा करते थे, कब गायब हो जाते थे पता नहीं चलता था, गुरिल्ला, लडाई का अंट्रेंट, सूपर ट्रेंट, उद्या चमार थे, ऐसे सोसंत्रसनानी थे, दर्जोनों अंग्रेजूं को उन्होंने खलास किया थो, ये उद्या चमार जब पकरे ग आई, फांसी देने में, और उद्या चमार को फांसी देने के बाद जो शकून मिला, अंग्रेजूं को उससे पहले उस स्छेत्र में कभी नहीं मिला था, सोतंतरता सैनानी महावीर दलित महावीर उदेया चमार को परणाम करते हैं शत्षत नमन करते हैं शर्धान जली देते हैं सलाम करते हैं अब आते हैं माता दीन बालमीकी के उपर ये सिर्फ दलित महावीर नहीं थे सच मानिये तो मंगल पांडे ने जो शस्र बिरोज किया था 1857 को जो पहली क्रांथी कहते हैं उसके नायक माता दीन बालमीकी का नाम आना चाहिए था मंगल पांडे के साथ साथ माता दीन बालमीकी का नाम स्वरना अक्छरों में लिखा जाना चाहिए था अब तो लिखा ही जाएगा लिखा जा रहा है लोग समझ रहे हैं माता दीन बालमीकी के पूर बज अंग्रेजूं की सेना में काम करते थे और इस कारण इन्हें सेना में खलासी की नौकरी मिल गई, बैरेकपूर में जहांकि कार्तूस का निर्मान होता था, कार्तूस बनाय जाते थे, वहां माता दीन बालमिकी ने देखा कि किस तरह चर्वियों से कार्तूस बनते हैं, जिसे हिंदू सेना दास से खिषती है और फिर इस्तमाल करती है, कहानी का एक भागिया हुआ, दूतरा भागिया है कि माता दीन बाल में की पहलमान बनना चाहते थे और उन्हें को इस सवर्ण गुरु नहीं मिला, उस्ताद नहीं मिला, खलिफा नहीं मिला, जो उन्हें पहलमानी तिखा था, लेकिन उसी सेना का एक मानी सिखाऊंगा, तो सेना में खलाती की नौकड़ी करते हुए, माता दीन बाल में की पहलमानी भी सीखने लगे, और वहां उनकी दोस्ती मंगल पांडे से हुई, एक दिन की बात है, मंगल पांडे बहुत अच्छे दोस्त होगे, माता दीन बाल में की मंगल पांडे, ले मैं इसलिए बता रहा हूं कि आज की तारिख में भी ये समस्या हमारे यहां है चाहिए बहुत थोड़ा ही क्यों न हो अम्बेद कर साब के संबीदान के निर्मान के बाद आरक्षनाने के बाद लोगों में जन जागरती हुई चेतना जागी और आज समाज लगबग बराबरी की सिती में आ गया है लेकिन ऐसा था नहीं जिसका खामिया आजा हम लोगों ने सालों और सद्यों भूगते हैं ये माता दिन ने उस वक्त एक ऐसा उधारन पेश किया कि आने वाले सालों तक सद्यों तक माता दिन को सलाम करना चाहिए पढ़ाम करना चाहिए एक बार माता दिन ने मंगल पांडे से लोटा मांग लिया पानी पीने के लिए तो कि वो एक्सरसाइज करके आया थे बयाम करके आया थे ट्रेनिंग करके आया थे प्रसिक्षन लेके आया थे अपने मल्युद्ध का तो मंगल पांडे ने कह दिया कि नहीं मतलो तुम दलित हो और यह मेरा लोटा अपावित्र हो जाएगा फिर वहीं गुस्ते में सच बोला मता दिन ने उन्हें कहा तुम कैसे पंडित हो जो गाय और स्कूर की चर्वी लगा कार्तूस मूमें लेते हो खिशते हो और अंग्रेजों की सेवा करते हो यह कोई दलित नहीं है हम सब हिंदू है और इसके बिरोध कर सकते हो तो करो फिर मैं मानूगा कि तुम पंडित हो बारे चूटिया रखते हो और यह जनाब बात संसन आती हुई फैल गई पूरे बरेकपूर में खामोसी ठंडी खामोसी फैल गई और जो भी हिंदू सेना थे अंग्रेजों के उनके अंदर बहचानी घर कर गई फिर एक दिन लाइन से निकल के मंगल पांडे ने अपने बंदूक से एक सेना का दिकारी को मार दिया और वो चीज फिर थामी नहीं ठीक है मंगल पांडे ग्रफतार हुए उन्हें फांती की सजा हुए और ये सब इतिहात में बहुत अच्छी तरीके से हैं बाल में की माता दीन का क्या हुआ जो पूरे परकरन के सुत्रधार थे जनाब अंग्रेज बेवखुफ नहीं थे उन्हें यहां अभी सौ साल और रहना था उन्होंने बाल में की माता दीन को भी ग्रफतार किया और बाल में की माता दीन को भी फांसी की सजा मिली लेकिन उतिहास के मुक्पन्नों पे बाल में की माता दीन क्यों नहीं है तो हमने आज उदेया चमार की कहानी सुनी बाल में की माता दीन की कहानी सुनी इन सूर्वीरों को, इन सोतंता सेनानियों को इन दलित महावीरों को हम पडाम करते हैं शर्षत नमन करते हैं शर्धान जली देते हैं सलाम करते हैं जै हिंद